दोस्तों, आज 21 जनवरी 2023 को IDFC First Bank ने अपने क्वार्टर थ्री या दिसंबर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट को पब्लिश कर दिया है। ये इस बैंक का स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट है और यहाँ सारे फिगर लैक्स में बताए गए हैं। मैं फिगर्स को करोड़ में कन्वर्ट कर बताऊंगा except earning per share. Quarter three में इंटरेस्ट अर्न 5,912 करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 5,470 करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर थ्री में ये 4,429 करोड़ था। तो interest earn year on year basis पर लगभग 33% बढ़ा है और सिक्वेंशियल भी इसमें 8% की बढ़त हुई है। क्वार्टर थ्री में टोटल इनकम सात हज़ार चौंसठ करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये छः हज़ार पाँच सौ इकतीस करोड़ था और प्रीवियस ईयर की क्वार्टर थ्री में ये पाँच हज़ार एक सौ अंठानवे करोड़ था। तो टोटल रेवेन्यू में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग 36% की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर या सिक्वेंशियल भी इसमें 8% की बढ़त हुई है। क्वार्टर थ्री में ऑपरेटिंग प्रॉफिट एक हज़ार दो सौ इकसठ करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये एक हज़ार एक सौ उनहत्तर करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर थ्री में ये 770 करोड़ था। तो operating profit year on year basis पर 64% बढ़ा है और सिक्वेंशियली भी इसमें लगभग 8% की बढ़त हुई है। क्वार्टर थ्री में प्रोविजंस 450 करोड़ हैं, जो प्रीवियस क्वार्टर में 424 करोड़ था और प्रीवियस ईयर क्वार्टर थ्री में ये तीन सौ बिरानवे करोड़ था। तो प्रोविजंस में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 15% की बढ़त है और सिक्वेंशियली भी इसमें 6% की बढ़त है। तो प्रोविजंस थोड़े बढ़े हैं। क्वार्टर थ्री में नेट प्रॉफिट या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 604 करोड़ इकसठ लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 555 करोड़ सत्तावन लाख था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर थ्री में ये दो सौ इक्यासी करोड़ छः लाख था। तो नेट प्रॉफिट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 115% की बढ़त है और सिक्वेंशियली भी ये लगभग 9% बढ़ा है। तो नेट प्रॉफिट तो ईयर ऑन ईयर और सिक्वेंशियल दोनों ही बेसिस पर बढ़ा ही है। क्वार्टर थ्री में अर्निंग पर शेयर संतानवे पैसे है, जो प्रीवियस क्वार्टर में नवासी पैसे था और प्रीवियस ईयर क्वार्टर थ्री में 45 पैसे था। ईपीएस में भी ईयर ऑन ईयर और सिक्वेंशियल दोनों ही बेसिस पर सुधार हुआ है। अब चलिए हम लोग इस बैंक के एनपीए रेशियोज को देखते हैं। क्वार्टर थ्री में ग्रॉस एनपीए 2.96% है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 3.18% था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर थ्री में ये 3.96% था। तो ग्रॉस एनपीए में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 100 बेसिस पॉइंट्स की कमी हुई है और अगर हम लोग सिक्वेंशियल देखें तो इसमें 22 बेसिस पॉइंट्स की कमी हुई है। क्वार्टर थ्री में नेट एनपीए 1.03% है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 1.09% था और प्रीवियस ईयर क्वार्टर थ्री में ये 1.7% था। तो नेट एनपीए में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 71 बेसिस पॉइंट्स की कमी हुई है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर या सिक्वेंशियल इसमें लगभग 6 बेसिस पॉइंट्स की कमी हुई है। तो एसेट क्वालिटी में तो सुधार हो ही रहा है। क्वार्टर थ्री में नेट इंटरेस्ट इनकम तीन हज़ार दो सौ।
करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये तीन हज़ार दो करोड़ था और प्रीवियस ईयर क्वार्टर थ्री में ये दो हज़ार पाँच सौ अस्सी करोड़ था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर नेट इंटरेस्ट इनकम में 27.3 परसेंट की बढ़त हुई है और सिक्वेंशियल भी देखें तो इसमें 9.4 परसेंट की बढ़त हुई है। तो नेट इंटरेस्ट इनकम में सिक्वेंशियली 9.4 परसेंट की बढ़त हुई है। IDFC First Bank का customer deposits year on year basis पर 44 परसेंट बढ़ा है और टोटल कस्टमर डिपॉजिट में रिटेल डिपॉजिट का पार्ट 77 परसेंट है। क्वार्टर थ्री में कासा रेशियो मतलब current account saving account ratio 50 percent पर है, जो प्रीवियस ईयर के क्वार्टर थ्री में ये 51.6 परसेंट था। तो कासा रेशियो में डिक्लाइन हुआ है। तो अगर हम लोग IDFC First Bank के ओवरऑल रिजल्ट को देखें तो मुझे ये रिजल्ट अच्छा ही लग रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।